अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप सबका फिर से वेलकम है इस lecture series में। तो बिना वक्त ज़ाया किए आज का टॉपिक पढ़ते हैं, जो कि है ABO system. तो ABO system पढ़ने से पहले कुछ चीज़ें जान लेते हैं ब्लड ग्रुप्स के बारे में, जैसे कि अभी तक अगर हम माइनर ब्लड ग्रुप्स की बात करें तो वो सौ से भी ज़्यादा डिस्कवर हो चुके हैं और मेजर ब्लड ग्रुप्स की बात करें हम तो बीस से भी ज़्यादा वो डिस्कवर हो चुके हैं। लेकिन अगर हम बात करें क्लिनिकली कौन से ब्लड ग्रुप्स इंपॉर्टेंट है तो वो दो आते हैं। एक आता है ABO system जो हम आज पढ़ने वाले हैं और आता है आरएच सिस्टम जो भी हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। ये क्यों क्लिनिकली इंपॉर्टेंट है ये दो ब्लड ग्रुप्स? क्योंकि इन्हीं दो की वजह से जब ये इनमें इनकम्पैटिबिलिटी आ जाती है ह्यूमंस में तो हीमोलिटिक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शंस हो जाते हैं। तो ABO blood group system एक अमेरिकन बायोलॉजिस्ट था जिसका नाम था कार्ल लैंडस्टीनर। 1900 के अराउंड इसने ये डिस्कवर किया था ABO blood group system. हमें पता है blood group ABO blood group system जो मैंने कल भी डिस्कस किया था कि कैसे डिसाइड होता है। ये डिसाइड होता है कि आरबीसी के मेम्ब्रेन पे कौन सा एंटीजन प्रेजेंट हो, उस बेसिस पे डिसाइड होता है कि एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का ब्लड ग्रुप क्या है। फॉर एग्जांपल अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है उसमें एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडी किसके खिलाफ होगी, बी के खिलाफ, यानी एंटी बी होगी। अगर किसी का ब्लड ग्रुप बी होगा तो एंटीजन प्रेजेंट बी होगा, एंटीबॉडी ए के खिलाफ होगी। जो एंटीजन प्रेजेंट नहीं होगा उसी के खिलाफ एंटीबॉडी होगी। सिंपल चीज़ है। ए बी ब्लड ग्रुप इसमें दोनों एंटीजन होंगे, मतलब एंटीबॉडी कोई नहीं होगी। ओ ब्लड ग्रुप इसमें एंटीजन होगा ही नहीं कोई और एंटीबॉडी एंटी ए भी प्रेजेंट होगी, एंटी बी भी प्रेजेंट होगी। ये कंसेप्ट हमने यूज़ किया था कल ये डिफाइन करने में कि ए बी को क्यों हम यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोलते हैं और ओ को हम क्यों यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं। तो जो ये ABO antigens होते हैं, जब बर्थ होती है, at the time of birth, ये तब फुल्ली डेवलप नहीं होते हैं, लेकिन at the age of two to four years ये फुल्ली डेवलप हो जाते हैं और थ्रू आउट द लाइफ फिर कांस्टेंट रहते हैं। अब ये ब्लड ग्रुप बनते कैसे हैं? सबसे पहले हमें याद रखना है कि ABO blood group system follow करता है Mendelian law of inheritance. Inheritance law ये फॉलो करता है। अलबत्ता ये उसमें जो ड्रॉबैक है कोडोमिनेंस, जो एक्सेप्शन है, वो भी ये फॉलो करता है, वो हम देखेंगे। अगर हम एग्जाम्पल एग्जाम्पल नहीं, हम आज पूरा देखेंगे कि ये बनते कैसे ABO system. तो हम लेंगे पहले ए ब्लड ग्रुप, फिर देखेंगे बी का, फिर देखेंगे ए बी का, फिर देखेंगे ओ ब्लड ग्रुप का। अगर हम इनका सर्कुलेटरी सिस्टम ड्रॉ करें, हमें अभी काम है रेड ब्लड सेल्स के साथ, तो हम सर्कुलेटरी सिस्टम में खाली वही ड्रॉ करेंगे। तो जो आर बी सीज होंगी, इस वाली आर बी सी पे ए ब्लड ग्रुप वाले पे कौन सा एंटीजन होगा? A antigen. बी वाले की आर बी सी पे कौन सा एंटीजन होगा? B antigen. A B वाले की आर बी सी पे कौन सा एंटीजन होगा? ए बी और बी बी। और जो हमारा ओ ब्लड ग्रुप है, इसमें हम बोलते हैं कि ना ही ए एंटीजन है ना ही बी एंटीजन है। तो होता क्या है, इसमें भी दरअसल एक एंटीजन होता है, एक सबस्टेंस होती है जिसमें को हम एच सबस्टेंस कहते हैं। वो कैसे बनता है, जब वो हमें समझ आएगा कि एच सबस्टेंस कैसे बनता है, तभी हमें ए बी और ये दोनों समझ आएंगे। तो हम अगर इसकी आरबीसी की बात करें तो उस पर कौन सा एंटीजन होगा? H antigen. H antigen की फॉर्मेशन को समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा एरिथ्रोपोइसिस में। जब एरिथ्रोपोइसिस होता है तभी ABO system के एंटीजन्स बन जाते हैं। तब क्यों बन जाते हैं? क्योंकि एंटीजन्स बनने के लिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंजाइम ज़रूरत पड़ते हैं। तो एंजाइम्स कहाँ से आते हैं? वो प्रोटीन्स होते हैं, जीन एक्सप्रेस होती है। हमें पता है कि जो मैच्योर आरबीसी है उसमें न्यूक्लियस नहीं होता, तो जीन एक्सप्रेशन नहीं होगी, प्रोटीन्स नहीं बनेगी। इसीलिए जो एंटीजन्स बनते हैं वो ड्यूरिंग एरिथ्रोपोइसिस ही बनते हैं। जो प्रिकर्सर आरबीसीज होती है, ब्लास्ट सेल्स होती है, उन्हीं में एंटीजन्स बन जाते हैं। तो हम आरबीसी की एक ब्लास्ट सेल लेंगे, उसमें हम लेंगे एक क्रोमोसोम। क्रोमोसोम नंबर होता है ये 19। ये 19 क्रोमोसोम क्या करता है वो हम देखेंगे, लेकिन इससे पहले जब आरबीसी की मेम्ब्रेन बनती है बनती है तो एक ओलिगोसैकेराइड चेन इसके मेम्ब्रेन पे अटैच हो जाती है। ओलिगोसैकेराइड चेन आरबीसी की मेम्ब्रेन पे अटैच हो जाती है, जो कि प्रिकर्सर आरबीसी होती है। तब ये क्रोमोसोम नंबर 19 ये क्या करता है, इस पे एक लोकस होता है जहाँ से जीन एक्सप्रेशन होती है और ये एक एंजाइम बनाता है। कौन सा एंजाइम बनाता है? एक तरीके का ट्रांसफरेज से बनाता है, जिसको हम कहते हैं एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज।
ये क्या करता है, ये क्रोमोसोम नंबर 19 एक एंजाइम बनाता है जीन एक्सप्रेशन से, उसको हम बोलते हैं एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज। ये एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज क्या करता है, ये एंजाइम ये एक टर्मिनल शुगर को इस ओलिगोसैकेराइड चेन के साथ अटैच कर देता है। ये हमने बनाया टर्मिनल शुगर। उस टर्मिनल शुगर के नाम का नाम क्या होता है, एल फ्यूकोस। ये एल फ्यूकोस क्या है, एक टर्मिनल शुगर है। ये ऐसा नहीं होता है, तो ये खाली डायग्राम है समझाने के लिए। तो फिलहाल हमने क्या किया, क्रोमोसोम नंबर 19 ने जीन एक्सप्रेशन की, उसने एक तरीके का ट्रांसफरेज बनाया जिसका नाम है एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज। उसने एक टर्मिनल शुगर को एल फ्यूकोस को अटैच किया किसके साथ, एक ओलिगोसैकेराइड चेन के साथ, चेन के साथ जो ऑलरेडी प्रेजेंट थी आरबीसी के मेम्ब्रेन पे। तो अब ये दो सबस्टांसेस मिलकर क्या बनाते हैं, एच सबस्टेंस। क्या बनाते हैं, एच सबस्टेंस। यहाँ तक जो प्रोसेस होता है वो सेम होता है, ए में भी, बी में भी और ए बी में भी। तो ये हमारा ओ ब्लड ग्रुप बन गया। इसके बाद इसमें फर्दर कोई चेंज नहीं आती है। लेकिन अगर हम ए की बात करें, ए में क्या होता है, हम फिर से लेंगे एक प्रिकर्सर आरबीसी ब्लास्ट सेल लेंगे, क्रोमोसोम नंबर 19 है, उसने जीन एक्सप्रेस की, ट्रांसफरेज बनाया और टर्मिनल शुगर को अटैच किया, जो क्या है, एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम की मदद से एल फ्यूकोस को अटैच किया इस ओलिगोसैकेराइड चेन के साथ और क्या बन गया, एच सबस्टेंस। ठीक, अब क्या होता है, अब एक और क्रोमोसोम होता है, क्रोमोसोम नंबर ये था 19। अब जो क्रोमोसोम, अ, काम करेगा वो होता है chromosome number 9। Chromosome number 9, इस पे जो जीन होती है, दरअसल दो क्रोमोसोम्स होते हैं। <clears throat> हमें पता है हमारे पास एक सेल में कितने, अ, क्रोमोसोम नंबर 9 होंगे, दो, क्योंकि हमारे क्रोमोसोम पेयर्स में होते हैं। तो ये क्या करेंगे, इन दोनों में से ये जो क्रोमोसोम है, या तो दोनों या दोनों में से एक एंजाइम बनाएगा, फिर से ट्रांसफरेज बनाएगा। लेकिन अब कौन सा ट्रांसफरेज बनाएगा ये, क्योंकि ये ए ब्लड ग्रुप है, ये बनाएगा एन ए जी ए। इसका फुल फॉर्म है एन एसिटाइल गैलेक्टोस अमीन ट्रांसफरेज।
जैसे एल-फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज ने एल-फ्यूकोस को अटैच किया था, वैसे ही क्रोमोसोम नंबर नाइन ने बनाया एन एसिटाइल गैलेक्टोसामाइन ट्रांसफरेज। ये क्या कराएगा? ये कराएगा ऐड एन एसिटाइल गैलेक्टोसामाइन, जो भी एक शुगर है एल-फ्यूकोस की तरह, किसके साथ? इस एच सबस्टेंस के साथ। जब एच सबस्टेंस के साथ एन एसिटाइल गैलेक्टोसामाइन अटैच हो जाता है तो ये क्या ब्लड ग्रुप बन जाता है? ए। क्या बन जाता है ब्लड ग्रुप? ए। अब इसमें याद रखने वाली चीज़ क्या है, मैंने पहले बोला कि हमारे पास पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। क्या होते हैं? Pair of chromosomes. तो अगर दोनों ने ये एंजाइम बनाया तो इसका हम देखेंगे जीनोटाइप और फिनोटाइप। फिनोटाइप हमें पता है कि वो एक्सप्रेशन देता है बाहर से, चाहे एक दोनों बना रहे हो एंजाइम या एक बना रहा हो, फिनोटाइप सेम ही रहेगा, फिनोटाइप ए ही रहेगा। लेकिन अगर हम जीनोटाइप की बात करें ब्लड ग्रुप ए की, वो या तो ए ए हो सकता है। इसका मतलब क्या है कि जो पेयर ऑफ क्रोमोसोम है वो दोनों क्या बना रहे हैं? एंजाइम। और, और कौन सा जीनोटाइप हो सकता है? ए ओ या ओ ए, वो एक ही बात है। इसका मतलब है दोनों में से एक ही बना रहा है, तो फर्क बिल्कुल नहीं पड़ेगा, वो भी ए ही कहलाएगा फिनोटाइप, फिनोटिपिकली ये भी ए ही कहलाएगा, ए ही कहलाएगा। तो इसका मतलब हमें इतना डीप पढ़ने का फन क्या है, जब के यू वाले पेपर चेक करते हैं ना, वो क्वांटिटी के साथ साथ क्वालिटी भी चेक करते हैं। इसीलिए जितना हम डीप पढ़ेंगे, जितना हम कुछ स्पेशल पॉइंट्स ऐड करेंगे अपने पेपर में, उतने ही अच्छे मार्क्स आएंगे। तो ये जीनोटाइप और फिनोटाइप का जो पॉइंट था, ये आउट ऑफ सिलेबस था। आउट ऑफ सिलेबस नहीं कह सकते, थोड़ा अलावा पॉइंट था। तो ये मैंने सोचा कि इसीलिए सबको हेल्प होगी इससे और अच्छे मार्क्स आएंगे पेपर में। लेकिन ये समझना, अगर कंफ्यूजन होगा तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट में मेंशन कर देना, तो मैं देख लूँगा वो कंफ्यूजन। अब अगर हम बात करें बी ब्लड ग्रुप की, बी में क्या होगा, तो फिर से हम लेंगे एक प्रिकर्सर आरबीसी, ब्लास्ट सेल लेंगे। फिर से क्या, क्रोमोसोम नंबर नाइनटीन क्या बनाएगा, एल्फ्यूकोस, वो अटैच करेगा। क्रोमोसोम नंबर नाइन क्या बनाएगा, वो बनाएगा एंजाइम। लेकिन अब क्या होगा, अब एन ए जी ए जो इससे पहले ट्रांसफरेज बना था वो अब नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि ये ए ब्लड ग्रुप नहीं है। तो इस पे क्या बनेगा, इस पे जो क्रोमोसोम है वो बनाएंगे एक अलग तरीके का ट्रांसफरेज, जिसको हम बोलते हैं।
डी गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज। ये किस शुगर को ऐड करेगा इस एच सबस्टांस के साथ? ये ऐड करेगा डी गैलेक्टोस को। तो ये जो हमारा ब्लड ग्रुप बन जाएगा, एक ओलिगोसैकेराइड, एक एल फ्यूकोस और एक डी गैलेक्टोस, ये बन जाएगा हमारा ब्लड ग्रुप बी। ये क्या हमारा था? ओ। ये हमारा था ए। ए कैसे बना? एन एस्टाइल गैलेक्टोसामाइन ट्रांसफरेज से, ये बना डी गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज से। ओ को क्या हुआ था? उसमें से दोनों में से कोई भी नहीं, कोई भी एंजाइम नहीं आया था। तो अगर हम ब्लड ग्रुप बी में जीनोटाइप की बात करें तो सेम एज बी क्या होगा? या तो जीनोटाइप बी बी होगा या तो बी ओ होगा। फिनोटाइप सेम ही रहेगा, वो क्या है? ब्लड ग्रुप बी। अब मसला आता है कि अगर यही क्रोमोसोम नंबर नाइन है, यही क्रोमोसोम नंबर नाइन है, तो इसने ये एंजाइम क्यों बनाया और इसने ये एंजाइम क्यों बनाया? तो I am sure आपको पता होगा एलील्स किसे कहते हैं। बेसिकली सेम जीन्स होती है, खाली डिफरेंट वेरिएंट होता है, जो कि वो सीक्वेंस में काम एक एक जैसे सीक्वेंस में काम नहीं करते हैं। तो डिफरेंट वेरिएंट, इसीलिए वो डिफरेंट एंजाइम्स बनाएंगे। ये वेरिएंट बनाता है एन एस्टाइल गैलेक्टोसामाइन ट्रांसफरेज, ये बनाता है डी गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज। अब अगर हम बात करें ए बी की, ये आपको अब खुद समझ आएगा। पहले 19 क्रोमोसोम बनाएगा एल फ्यूकोस, वो ओलिगोसैकेराइड के साथ अटैच करेगा, एल फ्यूकोस को अटैच क्या करेगा, कौन सा टर्मिनल शुगर, फ्यूकोस। फिर ये जो क्रोमोसोम्स है, क्रोमोसोम नंबर नाइन पेयर्स होता है, एक इनमें से बनाएगा एन एस्टाइल गैलेक्टोसामाइन ट्रांसफरेज और दूसरा बनाएगा डी गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज। तो दोनों चीज़ें ऐड होगी और ये कौन सा ब्लड ग्रुप बनेगा, ए बी। तो ये थी इनहेरिटेंस पैटर्न और बायोकेमिस्ट्री ब्लड ग्रुप्स की। I am sure कि आपको समझ आया होगा। अब हम इसी में, इसी टॉपिक में क्या देख लेते हैं, Bombay phenotype. ये Bombay phenotype क्या होता है? ये जो Bombay phenotype ग्रुप के इंडिविजुअल्स होते हैं उनकी आरबीसी के मेम्ब्रेन पे एच सबस्टेंस भी नहीं होता है, तो उनमें जो क्रोमोसोम नंबर 19 होता है वो एंजाइम एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज नहीं बनाता है। तो उसके बाद जो क्रोमोसोम नंबर नाइन अगर बनाएगा भी एंजाइम तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो उसमें क्या, इनमें क्या होता है, इनमें खाली एक ओलिगोसैकेराइड चेन होती है बस, ना ही एच सबस्टेंस होता है, ए और बी एंटीजन की तो बात ही नहीं है। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे असल में सबसे पहले नॉर्मली क्या होते हैं, सब Bombay phenotype होते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ओ एंटीजन बनता है, यानी कि एच सबस्टेंस बनती है। कैसे, क्रोमोसोम नंबर 19 ट्रांसफरेज बनाता है, कौन सा वाला, एल फ्यूकोसाइल ट्रांसफरेज, जो कि एल फ्यूकोस को अटैच करता है ओलिगोसैकेराइड चेन के साथ, वो क्या बनती है, एच सबस्टेंस। और अगर यही तक प्रोसेस रहा तो हम इस ब्लड ग्रुप को, इस इंडिविजुअल को क्या कहेंगे, इसका ब्लड ग्रुप ओ है। अगर अब क्रोमोसोम नंबर नाइन ने क्या बनाया, enzyme L sorry N acetyl galactosamine transferase, खाली यही बनाया, तो ये क्या, उसको हम क्या कहेंगे, ये ब्लड ग्रुप ए है। अब अगर क्रोमोसोम नंबर नाइन ने डी गैलेक्टोसाइल ट्रांसफरेज बनाया, वो क्या होगा, बी ब्लड ग्रुप। अब अगर दोनों एंजाइम्स बनाए, क्योंकि पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, जो जीनोटाइप और फिनोटाइप और अलील्स का कंसेप्ट मैंने समझाया, अगर किसी को कंफ्यूजन रहा तो रिपीट देख लेना लेक्चर, तो समझ आ जाएगा। तो जिसके पास दोनों ट्रांसफरेजेस प्रेजेंट होंगे उसको हम कौन सा इंडिविजुअल हम कहेंगे, ए बी इंडिविजुअल। तो ये थी सारी biochemistry and history regarding ABO blood group system.